हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हमने पिछली क्लास में चर्चाएं की थी किसके मारवाड़ के इतिहास के बारे में चर्चाएं कर रहे थे। हम राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत मारवाड़ का इतिहास पढ़ रहे थे और मारवाड़ के इतिहास में हम जसवंत सिंह के बारे में चर्चाएं कर रहे थे, के बारे में जसवंत सिंह के बारे में चर्चाएं कर रहे थे। और जसवंत लगभग हमने लगभग पढ़ लिया था भाई कि मृत्यु कैसे होती है, कहाँ होती है। थोड़ा सा दो मिनट में मैं रिवाइज करा देता हूँ। प्रकार से हमने देखा था जसवंत सिंह, जसवंत सिंह का जिक्र करें तो उसका जो शासनकाल माना जाता है अड़तीस से नवासी तक इसका शासनकाल माना जाता है। सोलह सौ अड़तीस। सोलह सौ नवासी में कहा जाता है कि सोलह इसके पिता की मृत्यु के बाद कहा जाता है कि ये पिता की मृत्यु के समय ये कहाँ पर था, ये था बूंदी में। बूंदी में था तो बूंदी से इसको बुलाया जाता है। बुलाने के पश्चात आगरा में इसका राज्याभिषेक कर दिया जाता है सोलह सौ अड़तीस में। शाहजहां के द्वारा राजा आगरा में इसका राज्याभिषेक कर देता है, लेकिन विधिवत राज्याभिषेक ये कब जोधपुर में आता है, चालीस में करवाता है। सोलह सौ चालीस में अपना विधिवत राज्याभिषेक करवाता है और विधिवत राज्याभिषेक करवाने के पश्चात प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि इसको सबसे पहले शाहजहां के द्वारा अलग अलग स्थानों पर नियुक्त किया जाता है। अलग अलग स्थानों पर नियुक्त किया जाता है। अलग अलग स्थानों पर सबसे पहले तो कहा जाता है कि इसको कहाँ शाहजहां के द्वारा काबुल अभियान पर ले जाया जाता है। उसके पश्चात कंधार अभियान पर भेजा जाता है और महाराज को महाराजा की उपाधि दी जाती है शाहजहां के द्वारा। पश्चात औरंगजेब की औरंगजेब के साथ भी उत्तराधिकारी संघर्ष में भाग लेता है। उत्तराधिकारी संघर्ष में धर्मत के युद्ध में भाग लेता है। धर्मत के युद्ध के में से ये वापस लौट कर आ जाता है। तो धर्मत के युद्ध कहा जाता है कि आने के पश्चात इसकी रानी जसवंत दे के द्वारा इसके दुर्ग के दरवाजे बंद करवा दिए जाते हैं। इसके जसवंत सिंह की रानी द्वारा के दुर्ग के दरवाजे बंद करवा दिए। पढ़ रहे हैं हम जसवंत सिंह, जसवंत महाराजा जसवंत, हाँ राजा, ठीक है, महाराजा जसवंत सिंह सोलह सौ अड़तीस से लेकर सोलह सौ अड़तीस से लेकर सोलह सौ नवासी तक शासनकाल माना जाता है। अठहत्तर कब तक माना जाता है? सोलह सौ अड़तीस से सोलह सौ अठहत्तर में काबुल अभियान। के पश्चात हमने बात की थी कि जसवंत देव के द्वारा दरवाजे बंद करवा दिए गए थे। उसके बाद ये खजुआ के युद्ध में भाग लेता है। खजुआ के युद्ध में कहा जाता है औरंगजेब के को कुनबे को लूट लेता है और लूट कर कहा जाता है वापस जोधपुर भाग जाता है। वो उसके पश्चात ये राजा राजा जयसिंह या राजा जयसिंह के समझाने के बाद ये औरंगजेब की सेवा में उपस्थित हो जा होता है। सेवा में उपस्थित होने के पश्चात इसको शाइस्ता खां के साथ में कहाँ भेजा जाता है? दक्षिण अभियान पर भेजा जाता है। दक्षिण अभियान के पश्चात इसको काबुल अभियान पर भेजा जाता है। औरंगजेब के द्वारा काबुल अभियान में जाते हैं। ये मंदिर मारवाड़ के मंदिरों को तोड़वाने की घोषणा करता है, लेकिन ये भी काबुल में कहा जाता है यहाँ की मंदिरों को तोड़वाने की घोषणा कर देता है। इस कारण औरंगजेब इससे डरता था, भय लगता था।
औरंगजेब को भी। औरंगजेब के, के बाद कहा जाता है हो जाती है, कब हो जाती है भाई, इसकी मृत्यु हो जाती है सोलह सौ अठहत्तर में इसकी मृत्यु हो जाती है, अठहत्तर में मृत्यु हो जाती है। कहाँ पर होती है भाई, जमरूद का थाना नामक स्थान पर इसकी मृत्यु हो जाती है। और जमरूद का थाना नामक स्थान तो औरंगजेब ने इसके पर कहा था आज कुफ्र का दरवाजा टूट गया है, आज कुफ्र का दरवाजा टूट गया है। ये किसने कहा था, औरंगजेब के द्वारा कहा था, कहा गया था। किसके लिए कहा गया था, जसवंत सिंह के बाद कहा गया है, ठीक है। और चर्चाएं करें यहाँ पर जो चर्चाएं देखने को मिलती हो तो अब इसका साहित्य की बात कर लेते हैं, कौन कौन सी रचनाएं इसकी मानी जाती है, इसके विद्वान, दरबारी विद्वान। तो जसवंत सिंह का साहित्य की बात करें या इसकी रचनाएं की बात करें, साहित्यिक विकास, विकास जसवंत सिंह के शासनकाल में क्या क्या कौन कौन, सबसे पहले जसवंत सिंह, जसवंत बात करें हम जसवंत सिंह, जसवंत सिंह रचनाएं कौन कौन सी रचनाएं इसकी पहले हम जिक्र कर लेंगे। चलेगा तो इसकी रचनाओं की बात करें तो कहा जाता है भाषाभूषण, प्रबोध चंद्रोदय, प्रबोध चंद्रोदय, गीता महात्म्य, गीता महात्म्य, ठीक है। तो भाषाभूषण, भाषा भूषण, आनंद विलास, गीता महात्म्य, गीता महात्म्य, महात्म्य, गीता महात्म्य, गीता महात्म्य, ये किसकी रचना है ये भी। ये और बात करें अपरीक्षित सिद्धांत, अनुभव प्रकाश, अपरोक्ष सिद्धांत, अपरोक्ष सिद्धांत, अपरोक्ष सिद्धांत भी इसी की रचना मानी जाती मानी जाती है भाई, जसवंत सिंह की रचनाएं मानी जाती है। अनुभव प्रकाश भी इसकी रचना है। एक बात करें अनुभव प्रकाश, अनुभव प्रकाश, ये सारी रचनाएं किसकी मानी जाती है, जसवंत सिंह की मानी जाती है। ये कौन कौन सी रचनाएं भाई, सारी रचनाएं जो मानी जाती है। एक प्रबोध चंद्रोदय, ये भी ध्यान रख लेना है आपको, प्रबोध चंद्रोदय, प्रबोध चंद्रोदय, ये सारी रचनाएं जसवंत सिंह की मानी जाती है। किसके अर्थात ये साहित्य में भी काफी इंटरेस्ट था इसका। रचनाएं की, एक तो नाक में दम करके रखा था किसके, कहा जाता है कि इसी के द्वारा नाक में दम करके रखा था किसके, औरंगजेब के। और औरंगजेब के नाक में दम करने के पश्चात भी कहा जाता है इसके द्वारा साहित्य का विकास किया गया। भाषा भूषण, आनंद विलास, गीता मातम में प्रबोध चंद्रोदय, अनुभव प्रकाश और अपरोक्ष सिद्धांत जिस ग्रंथ माने जाते हैं। प्यारे दोस्तों, सारी रचनाएं मानी जाती है जसवंत। और चर्चाएं करें तो कहा जाता है कि इसकी के द्वारा निर्माण कार्य किए गए, निर्माण कार्य भी थे। बात करते हैं प्यारे दोस्तों निर्माण कार्य। निर्माण में वैसे ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाता क्योंकि ज़्यादा तो मुगल क्या निर्माण कार्य, निर्माण कार्य फिर भी देखते हैं क्या क्या निर्माण करवाता है। सबसे पहले बात करें जान सागर की बात करें, जान सागर जसवंत की रानी अतिरंग दे ने बनवाया। जान सागर जो तालाब था, बात करें प्यारे दोस्तों जान सागर, जान सागर ये किसके द्वारा बनवाया था, इसकी रानी थी, इसकी रानी थी अतिरंग दे, अतिरंग दे के द्वारा बनवाया गया था। इसके द्वारा जसवंत सिंह की रानी जसवंत जसवंत सिंह की रानी की रानी अतिरंग देने देने का निर्माण करवाया, का निर्माण करवाया, निर्माण करवाया, ठीक है, का निर्माण करवाया। जानसागर तालाब था, ये झील टाइप था, इसका निर्माण करवाया प्यारे दोस्तों। और बात करें तो कल्याण सागर, इसकी बात करें कल्याण सागर जसवंत सिंह की पत्नी जसवंत सिंह ने बनाया, इसे राता नाला भी कहते हैं। क्या? कल्याण सागर, किसकी बात करें प्यारे दोस्तों, कल्याण सागर ये जसवंत सिंह की रानी, जसवंत सिंह की रानी जसवंत दे दे ने बनवाया। इसे राता नाड़ा भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे?
से से राता नाड़ा भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई इसे? राता नाड़ा कहकर भी संबोधित किया जाता है। कल्याण सागर को क्या कहते हैं? राता नाड़ा भी कहकर संबोधित करते हैं। राय का बाग जसवंत दे ने बनवाया, किसके द्वारा? राय का बाग, राय का बाग, राय का बाग किसके द्वारा बनवाया गया? की रानी थी जसवंत दे, जसवंत दे, और जसवंत दे द्वारा ने बनवाया। ठीक है, याद रखिएगा। रातानाड़ा इसे शेखावत जी का तालाब भी कहते हैं, ये विशेष ध्यान रखना है। चांद सागर को शेखावत जी का तालाब भी कहकर संबोधित करते हैं। ठीक है, चलिएगा आगे चर्चाएं करते हैं, आगे क्या क्या काम करवाते हैं ये। ठीक है, जसवंत सिंह ने औरंगाबाद महाराष्ट्र में जसवंतपुरा कस्बा बसाया। जसवंत सिंह ने, जसवंत सिंह ने औरंगाबाद महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में जसवंतपुरा कस्बा बसाया, कस्बा बसाया। ठीक है, जसवंतपुरा, जस, जसवंत सिंह ने जसवंतपुरा कस्बा कहाँ पर बनाया था? औरंगाबाद महाराष्ट्र में जसवंतपुरा कस्बा बसाया था। ठीक है भाई, जसवंतपुरा कस्बा औरंगाबाद के पास है, जो महाराष्ट्र में पड़ता है। प्यारे दोस्तों, और चर्चाएं करें, काबुल में अनार लेकर आया था और कागाबाग में लगाया था इसने। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट। काबुल से कहा जाता है कि अनार लेकर आया था। कहाँ से? अनार लेकर आया था। अनार लेकर आने के पश्चात अनार के बीज सबसे पहले लाने का श्रेय किया जाता है। तो आज अनार खाते हैं आप, कहा जाता है कि जसवंत सिंह राठौड़ जो लेकर आया था, और कहा जाता है कि इसने कहाँ से? काबुल से लेकर। ठीक है, जसवंत सिंह, जसवंत सिंह काबुल से, काबुल से अनार लेकर आया था, लेकर आया और इन्हें, और इन्हें, इन्हें कागा बाग में लगवाया, कागा बाग में लगवाया था।
कहाँ लगवाया था भाई? कागा बाग में लगवाया था। ये विशेष रूप से कहाँ पर लगवाया था? कागा बाग में लगवाया था, ये याद रखना। चलिएगा, राठौड़ों का जो अंतिम संस्कार किया जाता है वो कागा बाग में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? तो राठौड़ों की बात करें जोधपुर के, जोधपुर के राठौड़ों का अंतिम संस्कार की बात करें तो कहाँ पर किया जाता है भाई? ये कागा बाग में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? जोधपुर के राठौड़ों जो हुए हैं का सभी का अंतिम संस्कार कहाँ पर? कागा बाग में किया जाता है। जोधपुर के राठौड़ों का अंतिम संस्कार कागा बाग में किया जाता है। हाँ, कागा बाग में किया जाता था। ठीक है, कहाँ किया जाता है भाई? जोधपुर में जो कागा बाग बना हुआ है उस कागा बाग में किया जाता था अंतिम संस्कार। ठीक है, तो ये था आपका जसवंत सिंह। और इसके कुछ दरबारी विद्वानों की बात कर लेते हैं। कुछ दरबारी विद्वान, दरबारी विद्वान, दरबारी विद्वान कौन कौन हुए हैं? सबसे पहले बात करेंगे दलपत मिश्र। दलपत मिश्र, दलपत मिश्र इनके दरबार में एक विद्वान रहा करते थे प्यारे दोस्तों, दलपत मिश्र। और दलपत मिश्र के द्वारा एक रचना लिखी गई जसवंत विलास। कौन सी? दलपत मिश्र की रचना की बात करें, रचना तो इसके द्वारा लिखी गई जसवंत विलास। जसवंत विलास, जसवंत विलास जो रचना लिखी गई ये किसके द्वारा लिखी गई? दलपत मिश्र के द्वारा लिखी, जो किसके दरबार में रहा करता था भाई? ये जसवंत सिंह के राज दरबार में रहा करता था। दूसरी चर्चाएं करें तो कहा जाता है नरहरिदास अवतार चरित्र लिखा इसने। कौन सा? नरहरिदास। बात करें भाई दूसरा विद्वान जो है नरहरिदास, और इसके द्वारा लिखी गई रचना अवतार चरित्र। अवतार चरित्र, अवतार चरित्र भी इसके द्वारा लिखी गई। और एक जो लिखी गई रामचरित्र, कौन सी लिखी गई? रामचरित्र भी इसके द्वारा लिखी गई थी। कौन सी लिखी गई थी? वह राम चरित्र। ये दोनों रचना किसकी? ये दोनों रचना नरहरिदास की मानी जाती है, जो इसका दरबारी विद्वान था। इसका दरबारी विद्वान था भाई जसवंत सिंह का दरबारी विद्वान हुआ करता था। नेक्स्ट बात करें, इसी के राज दरबार में एक सबसे महत्वपूर्ण जो दरबार कवि है, दरबारी कवि है, वो रहा करते थे मुहणोत नैणसी। यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, मुहणोत नैणसी की बात करें भाई, मुहणोत नैणसी।
मोहनोत, मुणोत नैणसी, मुणोत नैणसी। और मुणोत नैणसी कहा जाता है कि ये जैन परिवार से हुआ करते थे। एक कहाँ पर जोधपुर के जैन परिवार से हुआ करते थे। और कहा जाता है इसी की एक ऐसी रचना जो कहा जाता है कि सॉरी जैन परिवार या ओसवाल जाति की थी, जाति की जाति की बात करें तो ओसवाल की जाति की बात करें तो ओसवाल, कौन ओसवाल, ओसवाल जाति हुआ जाति हुआ करती थी, ओसवाल जाति हुआ करती थी। अब चर्चाएं करें तो कहा जाता है इसकी जो रचनाएं हैं, इसकी मुणोत नैणसी की रचना की बात करें प्यारे दोस्तों, की रचना की बात करें तो मुणोत नैणसी री ख्यात, क्या नैणसी री ख्यात, नैणसी री ख्यात ये राजस्थान की प्रथम ख्यात मानी जाती है। क्या मानी जाती है? प्रथम ख्यात मानी जाती है, ख्यात मानी जाती, ख्यातों में प्रथम ख्यात मानी जाती है। ये ख्यात साहित्य की प्रथम ख्यात मानी जाती है। नैणसीरी ख्यात या मुणोत नैणसीरी ख्यात कहा जाता है। ये एकमात्र ख्यात थी जो चारणों ने नहीं लिखी। भाई चारणों ने नहीं लिखी तो ये किसके द्वारा लिखी गई? मुणोत नैणसी के द्वारा लिखी गई। महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। इसी रचना में क्या कहा गया है भाई, इसी रचना को, इसी को कहा जाता है शब्दों का, इस शब्द का बात करें तो इसमें ह शब्द का प्रयोग नहीं, है शब्द का, है है शब्द का प्रयोग नहीं हुआ। इसमें, इसमें की बात करें इस रचना की, ठीक है, रचना की बात करें, इसमें है शब्द का प्रयोग, शब्द का प्रयोग नहीं हुआ, नहीं हुआ। ठीक। पूरे ग्रंथ में कहा जाता है कि है शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, है शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। भाई कौन से ग्रंथ की बात कर रहे हैं हम? मुणोत नैणसीरी ख्यात की बात करें, नैणसीरी ख्यात की बात करें, है शब्द का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं हुआ। और कहा जाता है इसमें प्रत्येक गांव यानी कि जनसंख्या का वर्णन मिलता है। सर्वप्रथम ये जनसंख्या का अग्रज कहलाता है। इसमें क्या मिलता है हमें? जनसंख्या का प्रत्येक गांव की, प्रत्येक गांव, गांव की जनसंख्या, जनसंख्या का वर्णन मिलता है, का वर्णन है, वर्णन था। क्या था भाई? यहाँ पर पूरे गांव की, अर्थात यहाँ पर सर्वप्रथम कहा जाता है नैणसी ने उस टाइम पे जब ये लिखी थी, उस टाइम पे यानी कि जसवंत सिंह के काल में सोलह सौ सत्रहवीं सदी में ये बता दिया था कि जनसंख्या की भी जरूरत पड़ेगी, लोगों को गिनने की भी जरूरत पड़ी थी। तो कहा जाता है कि ये जनसंख्या का अग्रज कहलाता है। क्या कहलाता है ये? जनसंख्या का, जनसंख्या, जनसंख्या का अग्रज ग्रंथ कहलाता है, जनसंख्या का अग्रज।
अग्रज ग्रंथ कहलाता है। ठीक है, कौन सा ग्रंथ है ये? जनसंख्या का अग्रज ग्रंथ माना जाता है। अग्रज का मतलब आगे ये दिशा निर्देश देने वाला माना जाता है। यहाँ पर कहा जाता है इसमें राजपूतों की 36 शाखाएं बताई। कितनी? राजपूतों की 36 शाखाएं कहते हैं, या जनसंख्या कहते हैं या जनगणना कहते हैं, ये भी कह सकते हैं आप जनगणना, या यहाँ पर जनगणना भी शब्द प्रयोग कर सकते हैं। जनगणना, जनगणना का अग्रज, जनगणना का अग्रज, ठीक है, याद रखना। इसमें राजपूतों, राजपूतों की 36 शाखाएं बताई गई है। कितनी बताई गई है भाई? राजपूतों की 36 शाखाएं बताई है। ठीक है, कितनी शाखाएं का उल्लेख किया गया है इसमें? राजपूतों की 36 शाखाओं का उल्लेख किया गया है, अर्थात राजपूत इस शाखाओं में बटे हुए हैं, ये 36 शाखाओं की बात की गई। चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट इसकी रचना जो देखते हैं, मुहणोत नैणसी की नेक्स्ट रचना मारवाड़ रा परगना री विगत। मारवाड़ रा, मारवाड़ की बात कर रहे हैं, मुहणोत नैणसी, मुहणोत नैणसी की बात कर रहे हैं और मुहणोत देश नैणसी की ये रचना है। की रचना ये, ये रचना किसकी भाई? मुहणोत नैणसी की। और मुहणोत नैणसी की मारवाड़, मारवाड़ रा परगना, मारवाड़ रा परगना री विगत, मारवाड़ रा परगना री विगत, ये रचना भी किसकी मानी जाती है भाई? मुहणोत नैणसी की मानी जाती है। कहा जाता है कि इसे क्या कहा जाता है, इस रचना को मारवाड़ के का गजेटर या राजपत्र कहा जाता है। मारवाड़ का क्या कहा जाता है इस रचना को? मारवाड़ का, मारवाड़, मारवाड़ का गजेटियर, गजेटियर या राजपत्र या राजपत्रित ग्रंथ, राजपत्र कहते हैं, कहते हैं। इस रचना को क्या कहते हैं भाई? इसे मारवाड़ का गजेटियर या राजपत्रित ग्रंथ कहते हैं। जैसे अपन होते हैं एक लेक्चरर बनने के बाद उसको राजपत्रित अधिकारी कहते हैं, तो वो क्या कर सकता है, अपना अटेस्टेड कर सकता है। तो ये अटेस्टेड ग्रंथ माना जाता है, राजपत्रित ग्रंथ माना जाता है। अटेस्टेड यानी कि पुख्ता ग्रंथ माना जाता है। ये किस, किसके, किस कौन से ग्रंथ को कहते हैं हम? मारवाड़ रा परगना री विगत के लिए, जो किसका रचना है, जो मुहणोत नैणसी की रचना मानी जाती है। और बात करें तो कहा जाता है कि मुंशी देवी प्रसाद ने राजपूताने का अबुल फजल कहा। किसको? किसको भाई? मुहणोत नैणसी को। मुहणोत नैणसी तो भाई मुहणोत नैणसी को मुणोत नैणसी को, मुणोत नैणसी को, नैणसी को मुंशी देवी प्रसाद ने, मुंशी देवी प्रसाद ने राजपुताने का, राजपुताने का अबुल फजल जल कहा। अर्थात अकबर के दरबार में जिस प्रकार से अबुल फजल विद्वान था, उसी प्रकार से जसवंत सिंह के दरबार में कौन विद्वान माना जाता है, ये आपका मुणोत नैणसी को माना जाता था। जसवंत सिंह के दरबार में कौन हुआ करता था? जसवंत सिंह के राज दरबार में मुणोत नैणसी इस दरबार में कहा जाता है व्यक्तित्व थे, ठीक है। और कालांतर में कहा जाता है कि इनको 1670 में राजकीय धन का आरोप लगाने के कारण क्या किया जाता है, इनको बंदी बना लिया जाता है। और बंदी बना लेने के पश्चात ये इसके दीवान हुआ करते थे। अब दीवान हुआ करते थे तो प्यारे दोस्तों जसवंत सिंह के द्वारा दक्षिण अभियान के पे भी जाते हैं ये साथ में। और दक्षिण अभियान पर जब जाते हैं साथ में तो कहा जाता है इसी दौरान एक लाख के गमन का आरोप इनके ऊपर लग जाता है। और एक लाख के आरोप का दमन लग, गमन का आरोप लगा देने के पश्चात कहा जाता है जेल में डाल देता है। इनसे कहा गया कि वो पैसे दो, लेकिन इन्होंने मना कर दिया कि मैं ईमानदार आदमी हूँ, कि मेरे ऊपर कोई किसी भी प्रकार का कोई गमन नहीं किया है, मैंने कोई पैसे नहीं खाए, किसी प्रकार के खाए नहीं हैं। ये मना कर देते हैं। मना कर देने के पश्चात इनको जेल में डाल दिया जाता है। जेल में कहा जाता है कि ये परेशान होते हैं, परेशान होते हैं कि भाई सुंदरदास के द्वारा साथ दोनों को, दोनों भाइयों को जेल में डाल दिया जाता है। इनका भाई सुंदरदास और मुणोत नैणसी दोनों को जेल में डाल दिया जाता है। जेल में ही कहा जाता है, कुछ कहते हैं कि जहर खा लेते हैं, ये कहते हैं कि वहीं पर फांसी लगाकर 1670 में अपना काम खत्म कर देते हैं, अर्थात मर जाते हैं। सोलह सौ सत्तर में हो जाती है, ठीक है। कि मृत्यु कब हो जाती है भाई, इनकी मृत्यु की बात करें सोलह सौ सत्तर में हो जाती है। के ऊपर गमन का आरोप लगाया जाता है, जसवंत सिंह के द्वारा गमन का आरोप लगाया जाता है। जसवंत सिंह द्वारा, जसवंत सिंह, जसवंत सिंह द्वारा एक लाख के गमन का आरोप लगाया जाता है। एक लाख रुपए पे के गमन का आरोप लगाया जाता है, आरोप लगाया जाता है, ठीक है। और इस कारण ये क्या कर लेते हैं, टाइम पे क्या कर लेते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं, ठीक है, मर जाते हैं प्यारे दोस्तों, फांसी लगाकर मर जाते हैं। और अपने भाई सुंदरदास के साथ ये फांसी लगाकर मर जाते हैं। अपने विद्वान साथी थे, बहुत अच्छे व्यक्तित्व के धनी थे। चलिए थोड़ा सा जिक्र इन्हीं के राज दरबार में एक विद्वान हुआ करते थे। विद्वान कौन हुआ करते थे? दुर्गादास राठौड़। बात करें दुर्गा दास राठौड़, दुर्गादास राठौड़, ठीक है, दुर्गादास राठौड़ इनके यहाँ पर नौकरी किया करते थे। दुर्गादास राठौड़ इन्हीं के दरबार में हुआ करते थे प्यारे दोस्तों, इनके दरबार में हुआ करते थे, जसवंत सिंह के दरबार में हुआ करते थे दुर्गादास राठौड़। दुर्गादास राठौड़ की जो चर्चाएं की जाती है, जितनी कहा जाए उतना ही कम कहला। सबसे पहले बात करें तो कहा जाता है कि इनका जो जन्म है वो कहाँ पर हुआ, किस प्रकार से हुआ, ये सारी चीज़ें का जिक्र करेंगे प्यारे दोस्तों। सबसे पहले इनके पिता आस कंवर थे, आसकरण। के पिता कौन थे? पिता आसकरण। माता के माता थे नेत कंवर। इनके लिए जो जागीर दी थी, के पिता ने इसके लिए जागीर दी, कौन सी? लुणेवा, लुणेवा जागीर दी थी। कौन सी जागीर दी थी भाई? लुणेवा जागीर दी के पिता द्वारा, ठीक है, लुणेवा जागीर, जहां पर इसका क्या होता है, लालन पालन होता है, ठीक है, इसका लालन पालन यहीं पर होता है। ये अपनी माता के साथ रहता है, तो माता के साथ रहने के पश्चात लुणेवा में रहता है और यहीं पर उनका लालन पालन होता है भाई दुर्गादास का। दुर्गादास के पिता आसकरण ये जसवंत सिंह के राज दरबार में उपस्थित रहा करते थे। दुर्गादास के पिता कौन थे? आसकरण। ये जसवंत सिंह के दरबार में रहते थे। जसवंत सिंह की कहा जाता है काफी नजदीक नजदीकियां थी और अच्छे व्यक्तित्व के धनी थे आसकरण। तो एक बार क्या होता है कि इनके लिए यहाँ पर भूमि दी जाती है लुणेवा में। कहाँ पर? यहाँ पर भूमि दी जाती है, तो ये खेती करते थे और अपना काम चलाया करते थे, ठीक है। क्या करते थे? खेती करते थे और अपना काम चलाया करते थे भाई। अब खेती करके अपना काम चलाया करते थे और यहाँ पर रहा करते थे। तो कहा जाता है कि एक बार क्या होता है कि रेबारी जाति के कोई दो व्यक्ति ऊंट लेकर जा रहे थे और इन्हीं के खेत के पास से गुजर रहे थे। रेबारी रेबारी जाति के इनका ये मान लीजिए ये किसका, दुर्गादास का खेत है। किसका? दुर्गादास का, दुर्गादास का खेत, का खेत है ये, ठीक है, दुर्गादास का खेत है। यहीं से कोई व्यक्ति ऊँट लेकर जा रहे थे, ठीक है, यहीं से लेकर जा रहे थे, तो ऊँट कहा जाता है कि इसके खेत में घुस जाते हैं, क्या खेत में प्रवेश कर जाते हैं, में दुर्गादास के खेत में प्रवेश कर जाते हैं ऊँट। अब ऊँट घुस जाते हैं तो कहा जाता है फसल को नष्ट करेंगे, वो खाएंगे, फसल को नुकसान पहुंचाएंगे। तो कहा जाता है कि इसके द्वारा, किसके द्वारा, दुर्गादास के द्वारा उन चरवैयों से या जो रेवारी जाति के लोग थे उनसे कहा गया कि भाई ये ऊँटों को बाहर निकालो। और ऊँटों को बाहर नहीं कि ये राजा जी के ऊँट हैं, हम किसके आदमी हैं कि हम कि राजा जी के आदमी हैं, कौन से राजा, कौन है, राजा के बाप का खेत है कि राजा के बाप का खेत है क्या? कि नहीं नहीं कि तू जबान संभाल के बोल, कि क्या जबान संभाल के बोलो, पहले तो ऊँट निकाल के बाहर। लेकिन वो नहीं निकालता तो उसका लठ लेकर, उसका डंडा लेकर दौड़ कर कहा जाता है ऊँट को पीटता हुआ दुर्गादास खेत से बाहर निकाल देता है। खेत से बाहर निकाल देने के पश्चात वो जब उनके पास आता है तो एक व्यक्ति, दोनों चपर चपर करने लगते हैं, यानी कि लड़ जाते हैं ये, और आपस में लड़ाई हो जाती है इन तीनों के बीच में, दो व्यक्ति तो वो और एक ये। और कहा जाता है कि दुर्गादास के द्वारा अपनी कटार निकालकर वहीं पर एक व्यक्ति को मार दिया जाता है और दूसरा व्यक्ति भाग जाता है वहां से। और भागकर दूसरा व्यक्ति कहाँ जाता है, जसवंत सिंह के राज दरबार में आ जाता है। कहाँ जाता है भाई, जसवंत सिंह के दरबार में आ जाता है। जसवंत सिंह यहाँ पर दरबार में बैठा हुआ है। कौन? जसवंत सिंह यहाँ पर दरबार में बैठा हुआ है। किसका दरबार लगा हुआ है भाई? जसवंत सिंह का। यहाँ पर ये राजगद्दी, राजगद्दी पर ये जसवंत सिंह, खट्टा खट्टा उल्लू का पट्टा, ठीक है, जसवंत बैठा हुआ है। जसवंत सिंह इधर ये क्या लगी हुई भाई, काफी सारे विद्वान साथी इसके, जो इसके विद्वान थे वो बैठे थे। इसके पिता आसकरण भी यहीं बगल में बैठे, कहाँ पर? इसके पिता आसकरण भी यहीं पर बैठे थे, ठीक है। अब इसके दरबार में कौन उपस्थित होता है कि वो व्यक्ति उपस्थित होता है रेबारी जाति का। कौन? ये रेबारी जाति का व्यक्ति उपस्थित होता है। रेबारी जाति के व्यक्ति ने आकर कहा कि भाई राजा जी बात यह है कि वो वो छोरा है ना, कौन है जो भी था वो, तू आप में गालियां निकाल रहा था। कि क्यों निकाल रहा था भाई राजा की ये हिम्मत उसकी कि गालियां निकाल रहा था, गालियां क्यों निकाल रहा था? बात ऐसी है कि वो ऊँट ऊँट चले गए थोड़े से, कि ऊँटों ने फसल वसल खा ली तो जबरदस्ती गालियां वालियां निकाल रखा। ये इज्जत है आपकी, मार्केट में इतनी इज्जत है? अरे मार्केट में क्या, अर्थात आपके राज दरबार में सॉरी अपनी जो सामंत व्यवस्था ये पूरे को पूरी कहा जाता है कि पूरे क्षेत्र में ये अपनी इतनी इज्जत है आपकी, फिर भी लेकिन कहा जाता है कि क्या कि ये छोरा है जो इज्जत नहीं कर रहा आपकी, कौन सा आ गया केसा, और डायरेक्ट गालियां बक रहा था साला के, भयंकर गालियां बकी कि आप में और इतनी सी इज्जत करके छोड़ दी आपकी, कौन है कि तुरंत पकड़ के लाओ। और सैनिक भेजे जाते, फिर सैनिक भेजने के पश्चात किसको, दुर्गादास को यहाँ से, तो दुर्गादास को, दुर्गादास और दुर्गादास यहाँ से पकड़ कर लाते हैं, पकड़ कर क्या खुद ही आ जाता है चलकर, नो टेंशन नो फ्री, ठीक है। और जस ये जसवंत सिंह के दरबार में उपस्थित होता है, जसवंत सिंह के दरबार में उपस्थित होता है तो क्या हुआ रे के, क्या बात है कि इसने तो सारी इसकी बातें करा दी थी आपके लिए, ये कहा वो क्या बढ़िया भर दिया था राजा जी को, जसवंत सिंह को इसने ने। और प्यारे दोस्तों ये आता है दुर्गादास राठौड़, और दुर्गादास राठौड़ आने के पश्चात ये खड़ा होता है। खड़ा होने के पश्चात ये के बगल में बैठा हुआ आस्करण इसको पहचाना जाता है, अपनी अपनी औलाद है की। तो क्या कहता है, बात ऐसी है, तेरे पिता का नाम बता। सबसे पहले दुर्गादास से क्या पूछा जाता है कि तेरे पिता का नाम बता, कि ये जो आपके बगल में बैठे हैं यही क्या, यही है कि दुर्गादास जी आपने अभी तक बताया नहीं। भाई बाप राजा जी क्या करूं कि बेलखड़ी, इसकी माँ भी बेलखड़ी थी और बेलखड़ी माता की बेलखड़ी थी संतान हो जाती है। मैंने तो इनको यहाँ से निष्कासित ही कर कर रखा है कि राज्य से ही निष्कासित कर रखा है, और आपके जो मर्जी पड़े वो दंड दे दो कि मैं, मेरी कोई वो नहीं है, रोक टोक नहीं है कि ठीक है। चल बता रहे कि क्या हुआ, तो इसी से पूछने लगे कि बता क्या क्या हुआ। नहीं हुआ भाई राजा जी की ये ऊँट लेकर जा रहे थे, इसका ऊँट दो तीन ऊँट मेरे खेत में घुस गए, मैंने इनसे निकालने के कहा तो ये आपकी धाक देने लगे और आपके कहने लगे कि हम राजा जी के आदमी हैं, आपका गलत प्रयोग करने लगे और गलत प्रयोग करने लगे तो मैंने कहा कि इनको निकालो बाहर, मेरी फसल को नष्ट कर रहे हैं। तो बात ऐसी है कि इन्होंने निकाले तो नहीं और गाड़ियाँ बगने लगी कि मेरे में, तो मैंने इनका डंडा लेकर उनको ऊँटों को खेत से बाहर निकाल दिया और बाहर निकाल लेने के पश्चात भी फिर भी गाड़ियाँ निकालने लगे तो एक को तो मैंने वहीं के सरटा दिया, क्या कर दिया, एक को मार दिया, हाँ कि एक को तो मार दिया कि वहीं कैसे मारा कि तूने वहां पर, ये बगल में गड़ा काट कर कल भगा भगाई था, बगल में ही खड़ा था, कैसे मारा कि तूने उसको, कैसे मारा कि निर्भीकता से कटार निकालता है प्यारे दोस्तों, अपनी तलवार निकालता है, तलवार निकाल कर इसको यहीं पर मुंडी उड़ा देता है। किसकी, इसकी, किसकी, यहीं पर किसकी मुंडी उड़ा देता है, किसकी मुंडी उड़ा देता है, किसकी मुंडी उड़ा देती है, यहीं पर कहा जाता है इसकी मुंडी उड़ा देता है और भरे राज दरबारियों के सामने प्यारे दोस्तों को मार दिया जाता है, को मार दिया जाता है। दूसरे व्यक्ति को भी ये भरे राज दरबार में निर्भीकता से बिना डर के, सामने राजा बैठा है उसका कोई डर नहीं, और बिना डर के कहा जाता है इस व्यक्ति मार देता है, मार देता है। वह क्या है, ठीक है। तो राजा बड़ा खुश होता है, जसवंत सिंह बड़ा खुश होता है इसके इस कृत्य को देखकर, और कृत्य को देखकर जब खुश होता है तो क्या कहता है कि वाह यार कि क्या बंदा है कि मैं बैठा हूं दरबार में, राजा बैठा है, राजा का कोई भय नहीं है, निर्भय होकर और बिना भय के इसने मार दिया राज दरबार में खड़ा होकर। कितना निडर व्यक्ति है। कहा जाता है जसवंत सिंह जी कहते हैं, जसवंत सिंह जी इससे कहते हैं कि आस्करण जी से, आस्करण जी आप उठो, क्या करो, आप उठो और उठकर ले जाओ आपकी, क्या करो, आप उठिए।
जसवंत सिंह जी आप उठिए और सामने वाली सीट पर जाकर बैठिए। यहाँ पर अब ये बैठेगा, कौन बैठेगा? आपका बेटा। कौन बैठेगा भाई? आपका बेटा जो है तो यहाँ से उठा दिया जाता है और जसवंत सिंह को कहाँ, अब आप सामने वाले कुर्सी पर जाकर बैठे। ये इसके बेटे आसकरण के लिए क्या कहा जाता है, इसी दिन से क्या आसकरण के बेटे दुर्गादास राठौड़ को उसी दिन से कहाँ पर राज दरबार में जगह दी जाती है, किसके द्वारा की अब ये मेरे बगल वाले सीट ये बैठेगा। इतना निर्भीक बंदा मैंने कहीं नहीं देखा। और एक दिन ये जोधपुर की रक्षा करेगा, सुरक्षा करेगा। और वही इसने कहा जाता है प्यारे तो अपने जीवन काल में तीस वर्षों तक, कितने वर्षों तक, जोधपुर के राजा बनाने के लिए, ठीक है, जोधपुर की सुरक्षा के लिए, जोधपुर की सुरक्षा के लिए, सुरक्षा या रक्षा तीस वर्षों तक संघर्ष किया। कितने वर्षों तक? तीस वर्षों तक संघर्ष किया, तीस वर्षों तक संघर्ष किया। किसने किया भाई? दुर्गादास राठौड़। कहा जाता है जब इसकी मृत्यु होती है, किसकी, जसवंत सिंह की मृत्यु होती है, तो इसके बारे में हमने जिक्र किया था पिछली क्लास में। इसके एक, इसकी पत्नी थी एक जादम एक नरू की, क्या, एक जादम और एक नरू की पत्नी थी किसकी? जसवंत सिंह की। जसवंत सिंह की पत्नी आती भाई जसवंत सिंह की। जसवंत सिंह की दो रानियां थी, कौन कौन सी थी? एक तो जादम, एक नरू की, एक नरू की। एक इसका बेटा पृथ्वी सिंह था जिसको मार दिया है औरंगजेब, और इस जादम के जो पुत्र हुआ उसका नाम था अजीत सिंह। क्या था? अजीत सिंह। की मृत्यु के बाद ये पैदा होता है इसका दल थम्बन, दल थम्बन का इससे जन्म हुआ दल थम्बन। इससे तो इस दल थम्बन का जन्म होता है नरुकी से, और अजीत सिंह का जो जन्म होता है जादम से होता है। ये दोनों इनका जन्म कहाँ पर होता है भाई? लाहौर के पास होता है। कहाँ होता है? लाहौर के पास होता है। जब काबुल से, काबुल अभियान के दौरान इसकी मृत्यु हो गई थी कि जसवंत सिंह की जमरूद के थाना नामक स्थान, कौन से? जमरूद, जमरूद के थाना, जमरूद के थाना नामक स्थान पर इसकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी सोलह सौ अठहत्तर में। कब हो गई थी भाई? सोलह सौ अठहत्तर में। जब इसके, इसकी पत्नियों को, किसकी पत्नियों को, इसकी पत्नियों को, किसकी पत्नियों को भाई? जसवंत सिंह की पत्नियों को कौन लेकर आ रहा था? दुर्गादास राठौड़। कौन? दुर्गा दास राठौड़। दुर्गादास राठौड़ उधर से लेकर आता रहा था। तो लाहौर में क्या इस समय ये दोनों गर्भवती थी और लाहौर में, लाहौर में क्या हो जाती है, दोनों की डिलीवरी हो जाती है। और डिलीवरी हो जाने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्तों, अर्थात इनकी क्या होता है, एक के गर्भ से तो दलथम्बन का जन्म होता है और एक के गर्भ से अजीत सिंह का जन्म होता है। ये वहां से कहाँ से, काबुल से लेकर आता, कहाँ से, काबुल, काबुल से लेकर आ रहा था कौन, लाहौर जसवंत सिंह।
की पत्नियों को दुर्गादास राठौड़ के साथ आ रही थी बेचारियां, आ रही थी तो रास्ते में क्या होता है, इनके दोनों बेटों का जन्म हो जाता है। इसकी तो मृत्यु हो जाती है, कहा जाता है कोई बीमारी के कारण इसकी तो हाथों हाथ वहीं पर मृत्यु हो जाती है। मृत्यु हो जाने के पश्चात लेकिन ये बच, बच जाता है अजीत सिंह। कौन बच जाता है? अजीत सिंह बच जाता है। तो कहा जाता है औरंगजेब। किसकी बात करें? औरंगजेब। औरंगजेब इसको कहाँ बुला लेता है भाई? दिल्ली बुला लेता है। कहाँ बुला लेता है? दिल्ली बुला लेता है। और दिल्ली में इसको बंदी बना देता है रूप सिंह। इसकी रूप सिंह की हवेली में, रूप सिंह की हवेली में कैद कर देता है। रूप सिंह की हवेली में कैद कर देता है। किशनगढ़ का रूप सिंह था ये, रूप सिंह की हवेली में कैद कर देता है इसको। किसको? और इसकी माताओं के साथ किसको प्यारे दोस्तों? अजीत सिंह को कैद कर देता है। और वहीं पर कहा जाता है कि अब क्या करें, करे तो क्या करें, इसको कैसे निकाला जाए। जब वहां से लेकर आ रहे थे, का पुत्र है जसवंत सिंह का पुत्र है, और जसवंत सिंह के पुत्र कहा जाता है कि उसको जोधपुर को खालसा घोषित करने की सोचता है, लेकिन कहा जाता है उसको पता चल जाता है जसवंत सिंह के तो पुत्र है, पुत्र है तो उनको शासक बनाए। कि जब ये मरा था तब तो कोई पुत्र नहीं था, और अब पुत्र कैसे, उसकी पत्नियां गर्भवती थी और रास्ते में कहा जाता है कि उसका जन्म हो गया, पुत्र का जन्म हो जाता है। जब पुत्र का जन्म हो जाता है, पुत्र का जन्म हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है कि अब तो राजा इसी को बनाया जाए। ठीक है भाई, इसी को राजा बना देंगे, बात यह है इसको यहाँ ले आओ और दिल्ली में लाकर रूप सिंह हवेली में कैद कर दिया जाता है। अब इसको निकालने के लिए रात और दिन तपस्या करते हैं दुर्गादास राठौड़, तो कैसे निकाला जाए, कैसे निकाला जाए, कैसे निकाला जाए। और एक दिन कहा जाता है कि एक चंपावत भी था इनके साथ, एक चंपावत था, और चंपावत को कहते हैं कि तेरे को सांप पकड़ना आता है ना? कहा आता है, तू दो तीन सांप पकड़ के ला और यहाँ पर सांप का खेल दिखा। इस हवेली के बगल में ही कहा जाता है कि जो चौकीदार चौक नौकरियां कर रहे थे यहाँ पर, जो नियुक्त कर रखे थे, उनके बगल में आकर कहा जाता है कि ये सांप दिखाने लगता है, सांप का खेल दिखाने वाला। और वहीं पर कहा जाता है कि जब वो जो चौकीदार थे उस सांप देखने, सांप का खेल देखने चले जाते हैं तो पीछे से ही, क्या पीछे से ही कहा जाता है प्यारे दोस्तों, गोराधाई की सहायता से, गुर्जर महिला थी प्यारे दोस्तों, गोराधाई की सहायता से ये अजीत सिंह और उनकी माताओं को निकाल कर कहाँ ले जाते हैं प्यारे दोस्तों, यहाँ से निकाल देते हैं। निकाल कर फरार हो जाते हैं। फरार हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या होता है, अब इनको यहाँ से निकाल तो दिया, इसके द्वारा दुर्गादास राठौड़ के द्वारा रूप सिंह की हवेली से किसको, अजीत सिंह को निकाल लिया गया। किसको निकाल लिया गया? अजीत सिंह को निकाल लिया गया। अजीत सिंह को यहाँ से निकाल लिया जाता है। निकालने के पश्चात इसको कालिंदी ले जाया जाता है। कहाँ? कालिंदी। और कालिंदी गांव में ले जाकर रखा जाता है। कालिंदी कहाँ पड़ता है भाई? सिरोही के कालिंदी नामक स्थान पर ले जाया जाता है। और कहा जाता है कि वहां पर कहाँ पर? सिरोही। कहाँ पर?
सिरोही, सिरोही के कालिंदी नामक स्थान पर देवदत्त ब्राह्मण के यहाँ रखा जाता है। क्या? देवदत्त ब्राह्मण के यहाँ रखा जाता है। देवदत्त ब्राह्मण के यहाँ रखने के पश्चात कालांतर में कुछ समय पश्चात इसका पता किसको लग जाता है? औरंगजेब को लग जाता है। इसके बाद इसको राज सिंह जो कहाँ का मेवाड़ का शासक था उसके साथ संरक्षण में रखा जाता है। और राज सिंह के द्वारा इस अजीत सिंह को केलवा की जागीर दी थी, इसके लालन पालन के लिए केलवा की जागीर दी थी। और राज सिंह के द्वारा केलवा की जागीर देने के पश्चात इसका लालन पालन केलवा में होता है। और केलवा में हो जाने के पश्चात कहा जाता है कि बाद में इसका पता चल जाता है। पता चल जाने के पश्चात ये अकबर को, अपने पुत्र अकबर को, औरंगजेब अपना पुत्र, औरंगजेब का पुत्र था एक अकबर, अकबर द्वितीय भी कह सकते हैं आप, ठीक है, उसको इसके विरुद्ध भेजता है। किसके? दुर्गादास राठौड़ के विरुद्ध भेजता है, अजीत सिंह के विरुद्ध भेजता है। विरुद्ध भेजने के पश्चात प्यारे दोस्तों राज सिंह जो मेवाड़ का शासक था, राज सिंह तो मेवाड़ का, कहाँ का प्यारे दोस्तों? राज सिंह तो मेवाड़ का, कहाँ का? राज सिंह, राज सिंह कहाँ का शासक था? तो मेवाड़ का था। कहाँ का था भाई? मेवाड़ का था। अब मेवाड़ का और मारवाड़ की बात करें तो मारवाड़ का तो कौन बनेगा? अजीत सिंह बनेगा। लेकिन अजीत सिंह की बात करें, अजीत सिंह, अजीत सिंह अभी छोटा बच्चा था और छोटा बच्चा होने के साथ साथ प्यारे दोस्तों इधर उधर भटक रहा था। और राज सिंह ने किसको, अजीत सिंह को कौन सी जागीर दी थी? केलवा की जागीर, केलवा, केलवा की जागीर दी थी, केलवा की जागीर दी, ठीक है, केलवा की जागीर दी थी। और जागीर देने के पश्चात औरंगजेब कहाँ पर, इधर दिल्ली, और दिल्ली से किसको भेजता है औरंगजेब? अपने पुत्र, इसका पुत्र था, इसका पुत्र कौन था? इसके पुत्र अकबर, कौन था? अकबर द्वितीय, कौन था? अकबर, अकबर द्वितीय या अकबर कह दें। इसको किसके विरुद्ध भेजता है? इसके विरुद्ध, अजीत सिंह के विरुद्ध भेजता है, अभियान पर भेजता है, विरोध विद्रोह करने के लिए भेजता है या आक्रमण करने के लिए भेजता है। लेकिन कहा जाता है प्यारे दोस्तों कौन? दुर्गादास और आज दुर्गादास कौन यहाँ पर कौन प्यारे दोस्तों? दुर्गादास, एक तो दुर्गादास, दुर्गादास और राज सिंह दोनों मिलकर क्या करते हैं? अकबर, किसकी बात करें? अकबर को क्या कर देते हैं? अकबर को कहाँ पर, मारवाड़ में क्या कर देते हैं? मारवाड़ में क्या कर देते हैं? बादशाह घोषित कर देते हैं। क्या कर देते हैं? बादशाह घोषित कर देते हैं कि तेरे को राजा बनना है क्या, क्या तेरे को राजा बनना है क्या, कि तेरे बाप के खिलाफ, किसके खिलाफ? औरंगजेब। किसका? औरंगजेब। किसके प्यारे दोस्तों? औरंगजेब के खिलाफ कहा जाता है कि ये विद्रोह कर देता है। विद्रोह कर देने के पश्चात उसका विद्रोह का पता लग जाता है। विद्रोह का पता लग जाने के पश्चात औरंगजेब अपनी शाही सेना को भेजता है। शाही सेना को भेजने के पश्चात इस विद्रोह को दबाया जाता है। विद्रोह को दबाने के पश्चात कहा जाता है कि जिससे ये मिलने जाते हैं राज सिंह और औरंगजेब, सॉरी ये दुर्गादास राठौड़, तो कहा जाता है कि सुबह तेरे को राजा घोषित कर देंगे और तू विद्रोह कर देना। की रात पड़ी, रात में ही पता चल जाता है कि इसको औरंगजेब को कुछ गुप्तचर व्यवस्था अच्छी होने के कारण अब औरंगजेब को पता चल गया तो रातों रात ही कहा जाता है उसके द्वारा सेना भेजी गई। सेना भेजी गई तो कैंप में जाकर उसका जो सेनापति था उसने कहा कि आज कि जो अकबर है यानी कि राजा जी का पुत्र है, राजकुमार है, वो मिलने के मूड में नहीं है कि कोई भी आएगी भले बहाना बना के कहा जाता है कि उससे मिलने नहीं दिया जाता प्यारे दोस्तों। और जब मिलने नहीं दिया जाता किसको, राज सिंह और दुर्गादास राठौड़ इससे मिलने के लिए जाते हैं, लेकिन मिलने नहीं दिया जाता। तो पत्र मिलता है, पत्र मिलते ही कहा जाता है कि ये आपके विरुद्ध अकबर उल्टे पत्र मिलते हैं। पत्र मिलने के पश्चात क्या होता है कि जब नहीं मिलने दिया जाता है तो ये अविश्वास हो जाता है। अविश्वास हो जाने के कारण क्या कर दिया जाता है, अब इसको राजा तो घोषित कर दिया था इन्होंने, लेकिन इसका पता औरंगजेब को कहा जाता है, इस षड्यंत्र को औरंगजेब दबा देता है। दबाने के पश्चात ये अकबर औरंगजेब से बचने के लिए कहाँ चल जाता है, शिवाजी के पुत्र संभाजी के यहाँ पास चला जाता है, दक्षिण में चला जाता है, शिवाजी के पुत्र संभाजी के पास चला जाता है। और संभाजी के पास चला जाने के पश्चात इस अकबर के एक पुत्र और एक पुत्री थे, एक तो पुत्र था, एक पुत्री थी, एक दलथम्बन, क्या नाम था, दल थम्बन, सॉरी सफदरजंग, क्या था, सफदरजंग नहीं, इसका एक पुत्र था और पुत्री तो थी सफियतु निशा, सफियतु निशा की पुत्री कौन थी, सफियतु निशा। और इसका जो पुत्र था बुलंद अख्तर, क्या था, बुलंद अख्तर भाई, बुलंद अख्तर। इस अख्तर इसका पुत्र था किसका, अकबर द्वितीय का पुत्र था। इस अकबर के एक पुत्री और एक पुत्र था, इनको दोनों को किसके सानिध्य में छोड़कर चला जाता है ये, और ये दक्षिण की ओर चला जाता है। और दक्षिण की ओर जाने के पश्चात ये वापस ही नहीं आता। और कुछ इतिहासकार तो कहते हैं कि ये वहां से दक्षिण रंगून की तरफ चला गया, रंगून में होगी ऐसा कुछ कहते हैं, लेकिन ये दक्षिण में से वापस ही नहीं आया, कहाँ गया किसको ही पता नहीं है, ठीक है। अब इनकी देख रेख के लिए किसको सौंप गया, इनको दुर्गादास को। किसको सौंप गया भाई, एक को तो पहले से पाल रहा है दुर्गादास, एक को तो किसको, अजीत सिंह को तो पहले से पाल रहा है, अब इसको और सौंप गया। कहा जाता है दुर्गादास ने इनका लालन पालन किया। लालन पालन करने के पश्चात जब इसका पता किसको लगता है कि औरंगजेब को लगता है, तो औरंगजेब ईश्वरदास की सहायता से, किसके, ईश्वरदास की सहायता से कहते हैं कि उनको मंगा। ईश्वरदास को समझाने में कहा जाता है कि ये ईश्वरदास के समझाने पर इनको वापस देने के लिए राजी हो जाता है दुर्गादास राठौड़ की वो अकबर आएगा तो मैं उसको क्या जवाब दूंगा कि अकबर इसका औरंगजेब का कोई भरोसा नहीं है कि ये मार भी दे अपने पोते पोती को मार दे। अरे कि दादा है, दादा पोते पोती से प्रेम करता है भाई, मारता नहीं है, मारेगा नहीं, ऐसी मान्यता है प्यारे दोस्तों कि ये इसके कहने पर उसके कहने पर, ईश्वरदास के कहने पर वापस भेज देता है। और भेज देने के पश्चात कहा जाता है कि सबसे पहले तो कहा जाता है जब ये दोनों बच्चे औरंगजेब के दरबार में पहुंचे तो इनका लालन पालन किसने, बचपन से ही किसके पास है, दुर्गादास राठौड़ के पास रहे हैं या वहां पर लालन पालन हुआ तो हिंदी सिखाई होगी इनको, सब कुछ हिंदी में ही सिखाया होगा, यानी कि इस मारवाड़ी भाषा में सिखाया होगा और सब कुछ इसकी पढ़ाई लिखाई सब कुछ किसमें उसी में उसी से करवाई होगी या नहीं करवाई होगी, गंवारी होंगी। तो ऐसा सोचकर औरंगजेब ने सबसे पहले क्या किया कि वहां पर जब ये उपस्थित हुए तो उपस्थित होने के पश्चात सबसे पहले आदेश देता है कि काजी को बुलाओ और इन दोनों को क्या मुस्लिम धर्म स्वीकार करो, स्वीकार करवाओ कि ये हिंदू है दोनों। किसने हिंदू ने लालन पालन किया, पालन किया है तो कहा जाता है कि हिंदू होंगे। तो ये बेटी थोड़ी सी समझदार थी और बेटी समझदार थी कि दादा बात यह है कि बाबा ने हमें पाला है लेकिन बाबा ने हमारी कोई खिदमत में कमी नहीं रखी। बाबा किसको कहती थी ये? दुर्गादास राठौड़। और कि दुर्गादास राठौड़ ने पाला है तो दुर्गादास राठौड़ ने मेरे को पाला है बाबा ने, तो बाबा ने मेरी खिदमत में कोई कमी नहीं रखी कि हमें सब कुछ आता है, कि नमाज अदा करनी आती है, सब कुछ आता है, इस्लाम धर्म के सब नियम कानून कायदे हम सब जानते हैं। ये सब किसने सिखाया कि हमारे लिए बाबा ने अलग से व्यवस्था कर रखी थी, व्यवस्था कर रखी थी। हमारे लिए काजी आया करता था और काजी पढ़ा कर जाया करता था हमें, और काजी पढ़ाता था और उसके बाद जाता था। औरंगजेब भी एक बार तो कहा जाता है कि कि मैंने बाबा की जब से बड़ी हुई हूँ तब से मैंने शकल नहीं देखी। जब भी बाबा आते थे पर्दा लगाकर बात करती थी। कौन? दुर्गादास की बात कर रही। बाबा किसको कहती थी ये? दुर्गादास राठौड़ के पर्दे में ही बात करते थे कि बिना पर्दे के बात नहीं करते थे, पर्दा लगाकर बात करते थे। मैंने कभी उनकी शक्ल नहीं देखी और वो व्यक्ति बहुत अच्छे व्यक्तित्व के धनी है। तो इन चीज़ों से औरंगजेब भी इससे दुर्गादास से प्रभावित हो जाता है और कहा जाता है कि इनको तीन हजार का मनसब का ऑफर करता है। कौन? दुर्गादास के लिए तीन हजार का ऑफर करता है और अजीत सिंह के लिए पंद्रह सौ के मनसब का ऑफर करता है। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि औरंगजेब भी इनसे प्रभावित हो जाता है। किससे? दुर्गादास राठौड़ थे। खतरनाक व्यक्ति था भाई और तीस साल तक संघर्ष किया। संघर्ष करते हुए कहा जाता है कि अब ये इसके पास पत्र लिखकर भेजते हैं कि क्या मांगना चाहते हो, कि मैं आपसे बेहद खुश हूँ, कि बेहद खुश हूँ। औरंगजेब कहता है दुर्गादास राठौड़ से पत्र लिखकर, मैं आपसे बेहद खुश हूँ, मेरी तो एक ही मांग है। क्या मांग है? कि अजीत सिंह को राजा बना दो, मारवाड़ का, मारवाड़ का राजा बना दो, बस यही मत मांग, और कुछ भी मांग ले तो जान मांग ले, जान दे दूंगा, कि यही मत मांग की। अब कहा जाता है कि जब इसको राजा नहीं बनाया गया तो अमर सिंह था किसका? जसवंत सिंह का भाई, आपको पता है हमने जिक्र भी किया था। जसवंत सिंह का भाई था अमर सिंह, उसको नागौर दे दिया था और नागौर दे दिया था तो उसका पुत्र था अमर सिंह का पुत्र इंद्र सिंह। कौन था? इंद्र सिंह, पौत्र था उसका, इंद्र सिंह था पौत्र। और पौत्र होने के साथ साथ प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि ये जसवंत औरंगजेब के पास पहुंच जाता है। जैसे ही इसको कहा जाता है कि को हटा दिया जाता है, यहाँ से अजीत सिंह को राजा नहीं बनाया जाता। तो औरंगजेब इंद्र सिंह से 36 लाख रुपए लेता है। कितने? 36 लाख रुपए लेता है कि 36 लाख रुपए दे दे मेरे को, मैं तेरे को राजा बना दूंगा। किससे? इंद्र सिंह से। इंद्र सिंह 36 लाख रुपए देता है औरंगजेब को। औरंगजेब की शासक घोषित कर दिया जाता है वहां पर दिल्ली में तो। लेकिन जब ये मारवाड़ आता है इंद्र सिंह, तो यहाँ की जनता इसे राजा मानने से इनकार कर देती, राजा मानने से मना कर देती और कहा जाता है इसको भगा दिया जाता है यहाँ की जनता के द्वारा। ये वापस किसके पास? औरंगजेब के पास पहुंचता है इंद्र सिंह। जब इंद्र सिंह किसके पास पहुंचा तो वहां वापस किसके पास पहुंचा भाई? के पास पहुंचा औरंगजेब के पास, तो कि भाई जनता ने मेरे को तो टिकने ही नहीं दिया वहां, तो कि मेरा छत्तीस लाख रुपए वापस दो। काहे के छत्तीस लाख किसने लिए के तेरे से छत्तीस लाख? और डूब गए कि कोई पैसे वैसे नहीं है। और कहा जाता है कि छत्तीस लाख रुपए भी ले लिए, राजा भी नहीं बना और इंद्र सिंह से हटा दिया गया। बाद में कहा जाता है कि इसको खालसा घोषित कर दिया जाता है। किसको? मारवाड़ को। क्या कर दिया जाता है? मारवाड़ को खालसा घोषित कर दिया जाता है प्यारे दोस्तों। और खालसा का मतलब है डायरेक्ट केंद्र सरकार का अधिकार का, ये केंद्र शासित प्रदेश होते हैं उसी प्रकार से खालसा भूमि हुआ करती थी। डायरेक्ट केंद्र शासित प्रदेश का यानी कि राजा का अधिकार होगा। उस समय मुगल बादशाह था वो औरंगजेब, तो डायरेक्ट औरंगजेब का अधिकार होगा, उसके अनुसार ही शासन संचालित होगा वहां पर। उसके द्वारा जो नियुक्त किया जाएगा व्यक्ति उसी के द्वारा काम संचालित किया जाएगा। तो मारवाड़ को खालसा घोषित कर दिया जाता है, याद रखना प्यारे दोस्तों। तो ये मारवाड़ को खालसा घोषित कर दिया गया। अब बात यह कि दुर्गादास राठौड़ कहा जाता है अजीत सिंह को राजा बनाने के लिए तीस वर्षों तक संघर्ष करते हैं। तीस वर्षों तक संघर्ष करने के पश्चात प्यारे दोस्तों एक देबारी समझौता होता है। कब होता है? देबारी समझौता होता है। कौन सा? देबारी, देबारी समझौता, देबारी समझौता होता है। और देबारी समझौता होता है सत्रह सौ आठ में। जब सत्रह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है, कब हो जाती है? सत्रह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद सत्रह सौ आठ में देबारी समझौता होता है। ये होता है मेवाड़ का, मेवाड़ का शासक था अमर सिंह। मेवाड़, मेवाड़, मेवाड़ का अमर सिंह सेकंड। कौन था? अमर सिंह, ठीक है, अमर सिंह सेकंड। इधर जयपुर का या आमेर का, आमेर का शासक था सवाई जयसिंह, सवाई जयसिंह, ठीक है। और इधर से कहा जाता है कि मारवाड़ का, मारवाड़ का जो था अजीत सिंह था। अजीत सिंह शासक नहीं था लेकिन घूम रहा था अजीत सिंह, इन तीनों के बीच में क्या होता है, ये समझौता होता है और अमर सिंह अपनी पुत्री का विवाह सवाई जयसिंह के साथ सशर्त करता है। क्या सशर्त विवाह करता है इसी समझौते के तहत कि इसका पुत्र, इसका चंद्रकंवरी, इसका चंद्रकंवरी, इसके पुत्री का नाम क्या था, चंद्रकंवरी, चंद्र कंवरी। और इस चंद्रकंवरी का विवाह आपके साथ किया जाएगा। किसके साथ किया जाएगा, आपके साथ कर दूंगा। और करने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या होगा कि इसके गर्भ से जो बेटा पैदा होगा वही मेवाड़ का, सॉरी आमेर का अगला उत्तराधिकारी बनेगा। जबकि इसका बड़ा पुत्र हुआ करता था ईश्वरी सिंह। कौन था? ईश्वरी सिंह इसका पहले से ही बड़ा पुत्र था, जो अजीत सिंह की बहन, अजीत सिंह की बहन सूर्य कंवरी से पैदा हुआ था। ये इसका जीजा लगता था। वैसे तो देखा जाए तो कहा जाता है कि ये इसी दौरान इस समझौते के तहत तो मारवाड़ का कौन बनता है, मारवाड़, मारवाड़ का शासक बनता है प्यारे दोस्तों, कौन बनता है, अजीत सिंह। अजीत सिंह शासक बनता है, मारवाड़ का शासक। ठीक है, इस समझौते, रेबारी समझौते के तहत मारवाड़ का शासक अजीत सिंह बनता है। और ये दुर्गादास राठौड़ कितने, लगभग तीस वर्षों के संघर्ष के बाद, दुर्गादास, दुर्गादास, दुर्गादास राठौड़ के तीस वर्षों के संघर्ष के बाद, तीस वर्षों के संघर्ष, संघर्ष के बाद अजीत सिंह, अजीत सिंह जोधपुर का शासक बनता है, जोधपुर का शासक बनता है। ठीक है भाई, जोधपुर का शासक बनता है। अब जोधपुर का शासक बन गया, जोधपुर का शासक बनता है तो जोधपुर का शासक बनने के पश्चात कहा जाता है कि खुद दुर्गादास इसके प्रधानमंत्री बने और अजीत सिंह राजा बना। अब आपको पता है कि जानता अजीत सिंह को कौन जानता था? कोई नहीं जानता। जो भी आता इस समय ये तीस साल का हो चुका था भाई, कितने वर्षों का हो जाता, अठहत्तर में जन्म हुआ और अठहत्तर में जन्म होने के पश्चात सत्रह सौ आठ में शासक बना है, लगभग तीस साल का आयु हो चुकी थी इसकी, इसकी अजीत सिंह। अब कहा जाता है कि जो भी आता इधर बगल वाली कुर्सी पे दुर्गादास राठौड़ बैठते और सामने वाली कुर्सी पर ये बैठता। जो भी आता सबसे पहले दुआ सलाम उनसे दुर्गादास से करते, क्योंकि हम एक बुजुर्ग व्यक्ति थे और शासन को संचालित तीस वर्षों से खुद ही राजा थे, वो राजा की तरह ही राजा की भांति इस पूरे शासन को संचालित कर रहे थे। तो सबसे पहले जो भी आता उनसे नमस्कार करता। तो एक बार क्या होता है कि अजीत सिंह कुछ समय के बाद इनसे तंग आ जाता है, ऐसे देख दृश्य देख देख कर देख देख कर परेशान होता है कि मेरी कदर ही नहीं होती यहाँ राज दरबार में। तो सब आते हैं बाबा को नमस्कार करते हैं, यानी दुर्गादास को ही नमस्कार करते हैं, सलाम करते हैं और उन्हीं से बातें चीतें करते हैं, मेरे पास तो बाद में आकर पहुँचते हैं।
ये दृश्य देखकर कहा जाता है अजीत सिंह एक दिन कह देता है कि बाबा अब आप आराम करो घर पे, मत आया करो दरबार में। बाबा ने सोचा भाई बालक है, कह दिया तो कह दिया, कोई दिक्कत नहीं, अपन तो चलते हैं। फिर भी आ जाते हैं। ये आ जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों फिर एक बार फिर एक बार ये सो रहे थे, सोते हुए कहा जाता है कि मतीरा होता है, मतीरा, मतीरा भेज देता है। कौन कौन भेज देता है भाई? अजीत सिंह सोते हुए सुबह पाँच बजे के समथिंग मतीरा भेज देता है। मतीरा का मतलब होता है अब मत रहो। मतीरा, मतीरा क्या होता है? मतीरा। और इस मतीरा का मतलब मत रहो, मत रहो, इसका मतलब क्या लिया जाता था? मत रहो अर्थात राज्य में नहीं रहो, में राज्य में मत रहो। तो राज्य से निष्कासित कर दिया जाता है। किसको? दुर्गादास राठौड़ को। जिस व्यक्ति ने अजीत सिंह को राजा बनाने के लिए, अजीत सिंह को क्या राजा बनाने के लिए प्यारे दोस्तों तीस वर्षों तक संघर्ष किया, इधर उधर भागता रहा, चैन की रोटी नहीं खाई, चैन से बैठा नहीं, उस व्यक्ति को अजीत सिंह क्या कर देता है? देश निकाल देता है। राजा बनने के बाद अजीत सिंह यहाँ से निकाल देता है और ये काले कपड़े धारण करते हैं। काले कपड़े धारण करके अमर सिंह राठौड़ के यहाँ जाते हैं। मेवाड़ का शासक था प्यारे दोस्त, सॉरी अमर सिंह के यहाँ चला जाता है, महाराणा अमर सिंह का। तो महाराणा अमर सिंह कहा जाता है कि इन्हें रामपुर की जागीर देता है। कौन सी जागीर देता है? रामपुरा की जागीर देता है। रामपुरा की जागीर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों उसके बाद भी ये कुछ समय सत्रह सौ सत्रह में यहाँ से निकल जाते हैं। सत्रह सौ अठारह में फिर मेवाड़ से भी ये निकल जाते हैं। मेवाड़ से निकल जाने के पश्चात सत्रह सौ अठारह में यहाँ से निकल जाते हैं। निकल जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों उज्जैन चले जाते हैं। कहाँ चले जाते हैं? दुर्गादास राठौड़ उज्जैन चले जाते हैं और उज्जैन में शिप्रा नदी के तट पर सत्रह सौ अठारह में मृत्यु हो जाती है वीर दुर्गादास राठौड़ की, याद रखना। और वहीं पर शिप्रा नदी के तट पर इनकी समाधि बनी हुई है। इनकी समाधि बनी हुई है भाई, वीर दुर्गादास राठौड़ की समाधि बनी हुई है। तो ध्यान रखना प्यारे दोस्तों, सत्रह सौ दुर्गादास राठौड़ सत्रह सौ सत्रह में दुर्गादास राठौड़, दुर्गादास राठौड़ को अजीत सिंह, अजीत सिंह राज्य से निष्कासित कर देता है, राज्य से निष्कासित कर देता है, निष्कासित, निष्कासित कर देता है, कर देता है। सत्रह के बाद ये के बाद दुर्गादास, दुर्गा दास मेवाड़ चले जाते हैं। मेवाड़ का अमर सिंह, मेवाड़ का दुर्गादास मेवाड़, चले गए, चले गए। मेवाड़ का अमर सिंह, अमर सिंह सेकंड इन्हें रामपुरा विजयपुरा की जागीर देते हैं। विजयपुरा, विजयपुरा व रामपुरा की जागीर देते हैं, की जागीर देते। ठीक है, यहाँ से, यहाँ से ये उज्जैन चले गए, उज्जैन चले गए, चले गए। उज्जैन में, उज्जैन में 1718 में इनकी मृत्यु हो गई, दुर्गादास की मृत्यु होगी। किसकी? की मृत्यु हो गई। ठीक है, इनकी समाधि क्षिप्रा नदी के तट पर बनी हुई है। इनकी किसकी? दुर्गादास की। दुर्गादास की समाधि, दुर्गादास की समाधि उज्जैन में, उज्जैन में क्षिप्रा नदी के तट पर, क्षिप्रा, क्षिप्रा नदी के तट पर बनी हुई है, बनी हुई है। ठीक है, ये था आपका दुर्गादास राठौड़ प्यारे दोस्तों, और ये था जसवंत सिंह। जसवंत सिंह के बारे में पढ़ लिया हमने पूरा का पूरा, और किस प्रकार से यहाँ का शासन संचालित करता है कौन प्यारे दोस्तों, अजीत सिंह। और अजीत सिंह का भी लगभग लगभग हमने जिक्र कर लिया, थोड़ी बहुत दो चार बातें हैं उसको फिर अजीत सिंह के बारे में और देख लेंगे प्यारे दोस्तों। तो इस प्रकार से दुर्गादास राठौड़ पूरी राजनीति में दुर्गादास राठौड़ का अस्तित्व हो जाता है, किस प्रकार से मारवाड़ को संचालित करता है, और उसके बाद प्यारे दोस्तों प्रकार से अजीत सिंह के द्वारा इनको निष्कासित कर दिया जाता है। निष्कासित होने के बाद ये क्षिप्रा नदी के तट पर उज्जैन में जाकर इनकी जाती है। ठीक है प्यारे दोस्तों, इनको क्या कहा जाता है, इनके उपनामों का जिक्र करें तो इनके उपनाम दुर्गादास राठौड़ के उपनाम, दुर्गादास के उपनाम मारवाड़ का अणबिंदिया मोती, मारवाड़, मारवाड़ का अणबिंदिया मोती, अणबिंदिया मोती।
राठौड़ों का यूलिसिस, राठौड़ों राठौड़ों का यूलिसिस, राठौड़ों का प्लूटो, राठौड़ों का प्लूटो, ये सारे नामों से किसको जाना जाता है? राठौड़ों का प्लूटो को कहा जाता है। यूलिसिस को टोड ने कहा, ने कहा कर्नल जेम्स टोड ने इनको यूलिसिस कहकर संबोधित किया, राठौड़ों का यूलिसिस। ठीक है, ये तीनों नाम या तीनों चारों नाम किस मिलते हैं भाई? वीर दुर्गादास राठौड़ के मिलते हैं प्यारे दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट जोश और जुनून के साथ। जय हिंद, जय भारत।